नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation. Bihar के भागलपुर जिले में एक पुल बन रहा था जो कि अगवानी घाट पुल के नाम से जाना जा रहा था। कुछ दिनों पूर्व तेज आंधी बारिश के कारण पुल का एक हिस्सा ढह जाता है, जिसको सुनते ही केंद्रीय सड़क एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी भी इसको इस बात का जिक्र करते हैं और काफ़ी परेशान हो जाते हैं कि आखिर bihar में ये क्या हो रहा है। Bihar में ऐसी कौन सी ऐसी जगह है जहां पर तेज़ आंधी और बारिश के कारण एक पुल का हिस्सा ही भरभरा कर गिर जाता है। इस मामले के बाद लगातार जो राजनीतिक हलकों में जो सुर्खियां थी वो तेजी से बढ़ने लगी। ये भी बता दें कि ये मामला इतनी ऊपर तक गया कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इसकी चर्चा होने लगी। अब एक जो टीम बनी है मुंबई आईआईटी की, वो अपनी रिपोर्ट सौंपने वाली है और इस पुल के गिरने का सबसे बड़ा सच जो अब सामने आने वाला है, आखिर क्यों ये पुल गिरा, मुंबई की आईआईटी टीम अब इसे बताने वाली है। देखिए हमारी ये खास रिपोर्ट कि आखिर तेज आंधी और बारिश के कारण गिर जाने वाला पुल कैसे गिर गया। क्या सच में तेज आंधी और बारिश के कारण यह पुल क्षतिग्रस्त हो गया या फिर किसी और कारण से इस पुल को इतनी नुकसान उठाना पड़ा। देखिए हमारी ये खास रिपोर्ट। Bihar के भागलपुर में बन रहे एक पुल के हिस्से के भरभरा कर गिर जाने का मामला अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर चर्चा में है। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने इस वाक्य का जिक्र किया था। दरअसल हादसे के वक्त बारिश हो रही थी और तेज हवाएं चल रही थी। कुछ अधिकारियों ने शुरुआती तौर पर कह दिया कि यह पुल तेज हवा के कारण ही गिर गया। इसके बाद Bihar में निर्माण योजनाओं में भ्रष्टाचार की चर्चा तेज हो गई। खुद केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने भी आश्चर्य जताया कि कोई पुल हव, भला हवा के कारण कैसे गिर सकता है। अब इस पुल के गिरने का असली कारण सामने आने वाला है। भागलपुर के सुल्तानगंज में निर्माणाधीन अगवानी घाट पुल के सुपर स्ट्रक्चर के एक हिस्से के ध्वस्त होने के कारणों के जांच के लिए आईआईटी मुंबई की टीम ने स्थल निरीक्षण कर लिया है। पथ निर्माण मंत्री नितिन नवीन ने गुरुवार को बताया है कि अगले दो तीन दिनों में आईआईटी की रिपोर्ट पथ निर्माण विभाग को मिल जाएगी। पथ निर्माण मंत्री ने यह भी बताया है कि एनआईटी patna की टीम ने पहले ही पुल के निरीक्षण का काम पूरा कर लिया था। विभाग की ओर से भी अभियंताओं की टीम ने जांच की है। इन तीनों रिपोर्ट पर विभाग के उच्च स्तर पर समीक्षा की जाएगी। इसके बाद ही किसी नतीजे पर पहुंचकर निर्णय लिए जाने की स्थिति होगी। उन्होंने यह भी कहा है कि देखा जा रहा है कि पुल की डिजाइन में किसी तरह की त्रुटि तो नहीं है। अगर तीनों एजेंसी इस बारे में कोई परामर्श देती है तो डिजाइन को लेकर भी विभाग के स्तर पर कोई निर्णय किया जा सकता है। तकनीकी तौर पर निर्माण एजेंसी के स्तर पर कोई गड़बड़ी पाई गई तो उसे भी बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। कोशिश यह है कि पुल का निर्माण तय लक्ष्य के हिसाब से ही पूरा कर लिया जाए। तो Bihar के भागलपुर जिले के अगवानी घाट पुल का यह मामला है, जहां पर सुपर स्ट्रक्चर तेज हवा और फिर आंधी के कारण गिर जाता है, ऐसा कुछ आला अधिकारी कहते हैं। जब ये बात केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी को सुनने को मिलती है तो वो काफ़ी हैरान हो जाते हैं और कहते हैं कि आखिर Bihar में ये क्या हो रहा है, क्या इसमें भ्रष्टाचार की गंध सामने आ रही है। साथ ही साथ आपको बता दें कि IIT Bombay की टीम से पहले एनआईटी patna की टीम ने भी स्थल निरीक्षण किया था। खुद इसकी जानकारी पथ निर्माण मंत्री नितिन नवीन ने दी थी। मगर जिस तरीके से bihar के भागलपुर के सुल्तानगंज में अगवानी घाट पुल का निर्माण किया जा रहा था और फिर यह सुपर स्ट्रक्चर गिर जाता है, जिसके बाद अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इसकी चर्चा होती है कि आखिर इतने बड़े सुपर स्ट्रक्चर को गिरने में थोड़ी सी भी देर नहीं लगी, क्या तेज़ आंधी और बारिश के कारण ऐसा भी हो सकता है। जब ये बात नितिन गडकरी को सुनने की मिली तो वो हैरान हो गए थे। कंक्लेव के दौरान उन्होंने यह भी कहा था कि आखिर bihar में क्या हो रहा है, क्या भ्रष्टाचार इतना बढ़ गया है कि क्या बनते हुए पुल को भी अब सहारा नहीं मिल रहा और सुपर स्ट्रक्चर तक गिर जाता है। IIT Bombay की जो रिपोर्ट है वो एक दो दिनों में आ सकती है और इस पुल के जो क्षतिग्रस्त होने का मामला है उस पर से अब पर्दा उठ जाएगा। आखिर ये पुल भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ा या फिर किसी की मनमानी के बदौलत ही इस पुल को क्षतिग्रस्त होना पड़ा। तब तक के लिए आप देखते रहिए News4Nation.